हेलो एवरीवन, मैं प्रिया आप सभी का मोस्ट वेलकम करती हूँ हमारे चैनल Priya Deep में। कैसे हो आप सब कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी ना भूलें। सो, टाइटल पढ़ के आप लोगों को पता चली गया कि आज हम आप लोगों के साथ क्या शेयर करने वाले हैं। आज हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं कि हम घर पे हमारे हेयर कैसे कर्ल करते हैं। हेयर कर्ल करने के चक्कर में काफ़ी ज़्यादा जल गए हम, तो आज हम आपको वही दिखाने वाले हैं और ये सिंपल सा मेकअप लुक भी दिखाने वाले हैं। आ, तो अगर आप लोगों को वीडियो देखना है, इंटरेस्टेड है आप लोग, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो मेक श्योर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। कोई वीडियो रिक्वेस्ट या हो सजेशन तो नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करें, हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। अच्छा हाँ, मैंने जितने भी प्रोडक्ट यूज किए हैं इस मेकअप लुक को क्रिएट करने के लिए या फिर हेयर सीरम लाइक ऐसा जो भी मैंने लगाया हुआ है इस वीडियो में, उन सब का बाय लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स या जैसे ही आप मेरे टाइटल को टच करेंगे आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहुंच जाएंगे। काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता, सो इसलिए मैं बता रही हूँ, तो आप लिंक के थ्रू जाके ले सकते हो। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चले देखते हैं कि मैंने हेयर को कर्ल कैसे किया और ये super soft natural glowy makeup मैंने कैसे क्रिएट किया हुआ है। सो चलो,
तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक सीरम लगा रही हूँ। सीरम है लोरियल का, ताकि हमारे जो हेयर है ना वो डैमेज ना हो, हीट से प्रोटेक्ट हो पाएँ। तो आप भी लगा लें। मेरे बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो गए हैं तो मुझे प्रॉपर हेयर ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। चलो अब बालों को डिवाइड कर लेते हैं दो पार्ट में। सबसे पहले आगे के बालों को हम लेके बन बना ले रहे हैं और एक क्लचर की हेल्प से सिक्योर कर लेंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आए, आपको अच्छा लगे तो मेक श्योर लाइक कर दें। अब हम थोड़ा-थोड़ा सेक्शन लेंगे, ज़्यादा नहीं लेंगे। ऑलरेडी मैंने इसे रख दिया था गर्म होने के लिए और हम कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो राउंड राउंड करके कर्ल कर ले रहे हैं। मैं कोई हेयर एक्सपर्ट मतलब ऐसा ऐसा मुझे मैंने कोई कोर्स वगैरह नहीं किया हुआ है, बस खुद से ही सीखा हुआ है। तो अगर कोई मिस्टेक हो जाए तो माफ़ करना। क्या है ना कि आप ही लोग रिक्वेस्ट करते हो और जब मैं कंप्लीट नहीं करती हूँ तो आप ही लोग गुस्सा हो जाते हो, दी आप शेयर नहीं करते हो। सो मैंने सोच लिया कि चलो यार आप लोगों की नाराज़गी से अच्छा है कि आप लोगों की थोड़ी सी डांट सह लूँ और आप लोगों को बता दूँ कि मैं किस तरीके से अपने हेयर कर्ल करती हूँ। तो आप देख ही सकते हो, काफ़ी सिंपल तरीका है। बस मैं बालों को दो पार्ट में डिवाइड करती हूँ और थोड़ा थोड़ा सा सेक्शन लेके बालों को कर्ल कर जाती करते जाती हूँ और जहाँ भी छूटता है ना मैं उसे बाद में कुछ इस तरीके से पकड़ के कर्ल कर लेती हूँ कर्लर की हेल्प से, तो हमें प्रॉपर कर्ल मिल जाता है। ये देखिए ऐसा। अब इसे निकाल देना है। कुछ ही सेकंड आपको लगाना होता है। और ये जो मैं हेयर कर्लर यूज़ कर रही हूँ काफ़ी अच्छा हेयर कर्लर है। इसको मैंने मेरे आ, लोकल मार्केट से लिया था, लखनऊ से, हज़रतगंज से लिया था।
तो ऐसे ही मैं इस साइड के भी बालों को लगा ले रही हूँ यार। हेयर कर्ल करते टाइम काफ़ी ज़्यादा पसीना हो रहा था, तो आप देख लीजिए हालत क्या हो गई है। अब मैं इधर के बालों को कर्ल कर ले रही हूँ, राउंड राउंड घुमाना है। अच्छा, ऊपर जहाँ पर आप हाथ की हेल्प से, फिंगर की हेल्प से घुमा रहे हो, कुछ इस तरीके से घुमाना है, और नीचे कुछ इस तरीके से, जैसे मैंने अभी आपको दिखाई। इधर देखिए, इधर प्रॉपर कर्ल हो जा रहा था। दोनों साइड में ना थोड़ा सा मुझसे मिस्टेक हो जाती है, ठीक से नहीं हो पाती, बट चल जाता है यार, कौन सा मुझे <laughs> करना है, कर ली तो चाहिए ना, वो तो हो ही जाता है। देखिए इसे राउंड राउंड पीछे हाथ ऐसे गोल गोल घुमाएंगे ना तो इधर की साइड में भी हो जाएगा। कुछ इस तरीके से ओपन कर लीजिए। लेकिन जब भी आप हेयर कर्ल कर रहे हैं, मेक श्योर सीरम ज़रूर यूज़ कर लें। बाय the way, आपको लुक कैसा लगा स्टार्टिंग में आपने देख ही लिया, मैंने लुक भी इंक्लूड कर दिया हुआ है। मैंने सोचा कि किसी किसी को हो सकता है हेयर स्टाइलिंग ना देखना हो तो मेकअप देख लें। अभी फेस्टिव सीज़न स्टार्ट हो गया है, दीपावली आने वाली है, तो आप कुछ इस तरीके से अच्छा सा मेकअप क्रिएट कर सकते हो। देखने में नेचुरल भी लगेगा और पता भी नहीं चलेगा किसी को आपने कि मेकअप किया हुआ है। सो कुछ इस तरीके से मैंने बालों को कर्ल कर लिया है। देखिए मैंने यहाँ पर फास्ट फॉरवर्ड लगा दिया हुआ है, क्योंकि मैंने जितना समझाना था समझा दिया, जितना मुझे खुद समझ में आ रहा था उतना मैंने समझा दिया। तो अब बस जितने बाल हमारे छूटे हुए हैं उन बालों को हम कर्ल कर ले रहे हैं यहाँ नीचे की साइड में। तो ऐसे ही आप भी कर्ल कर लीजिएगा, धीरे धीरे आप भी सीख जाएंगे, धीरे धीरे हम भी सीख ही रहे हैं। बाहर जाने से अच्छा है कि हम खुद ही घर बैठे हेयर कर्ल कर लें। काफ़ी सारे लोग जाते हैं हेयर स्टाइलिंग के लिए पार्लर वगैरह, बट मैं कभी नहीं गई हूँ। सोचती हूँ कि सीखती रहूँगी, सीखने से सब कुछ आ जाता है। आप भी सीखने की कोशिश कीजिए, आप भी सीख जाएंगे। अब बस वैसे भी हेयर कलर हमारा कुछ इस तरीके से है कि क्या बताऊँ, अभी मैं हेयर कर्ल कलर कराने वाली हूँ, शायद खुद से ही कर लूँ। खुद से करूँगी तो भी वीडियो शेयर करूँगी, बाहर से कराऊँगी तो भी शेयर करूँगी। आप लोग बताओ आप क्या चाहते हो, मैं घर पे हेयर कर्ल कर्ल वाओ कलर करूँ या फिर बाहर जाके कराऊँ? कमेंट में बताना आप लोग, आप लोग बताओगे जो मैं वही करूँगी। अब बालों को फिर से खोल देना है ऊपर की तरफ से, इसमें भी दो पार्ट आपको बांट लेना है। अब कुछ इस तरीके से आपको कर्ल कर लेना है। काफ़ी सिंपल है यार, बस थोड़े सा ना स्टेप आपको ध्यान में रखना है, ये ध्यान में रखना है कि आपको किस साइड में कर्लर घुमाना है ताकि आपको प्रॉपर कर्ल मिल जाए। बस हो गया। जलेबियाँ ही तो तलनी है, है ना? तो कुछ इसी तरीके से आप बालों को लेके जैसे जलेबियाँ बनाते टाइम हाथों को घुमाते हैं, वैसे कर्लर को घुमाइए और फिंगर को घुमाइए, बस जलेबियाँ आपकी बालों की बन जाएंगी। <laughs> तो बस काफ़ी सिंपल है, काफ़ी सिंपल है। देखिए, हाँ बोरियत बड़ी लगती है यार, रूम में ना गाना वाना चला के रख दें तभी आप हेयर कर्ल कर पाएंगे, नहीं तो इतना टाइम लगता है कि आप बोर हो जाएंगे। तो बस बस मैंने ऐसे ही कर्ल कर लिया और ख़ुद ही सोच लीजिए ना कितनी लंबी क्लिप थी, इसलिए मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया ताकि आप लोग ये हेयर कर्ल करते टाइम बोर ना हो देख देख के।
मैं नहीं चाहती कि आप लोग बोर हों, तो बस हो गया हमारा बाल कर्ल। अब चलो इधर का भी साइड हम ओपन कर लेते हैं जो बचा खुचा है। तो कुछ इस तरीके से आपको इस साइड में भी कर्ल कर लेना है। इस साइड में आपको कर्लर कुछ इस तरीके से घुमाना है, मतलब बालों को। कर्लर तो वैसे ही आपको पकड़ना है। और ये हमारा कर्लर जो है ऑटोमेटिक है, तो ये डरने का डर ही नहीं, डरने का डर ही नहीं, बालों का डैमेज होने का डर ही नहीं है, क्योंकि ये जितना इसको हीट चाहिए होती है उतना हीट मिल जाने के बाद ये ऑटोमेटिक you know off हो जाता है। तो बस हो गया हमारा बाल कर्ल। देखने में तो आपको सिर्फ छः सात मिनट लगे हैं, लेकिन मुझसे पूछो और इस बालों को कर्ल करने के चक्कर में ना, इस बाल को कर्ल करने के चक्कर में कितनी बुरी तरीके से जली हूँ, आपने मेरे ब्लॉग में देख ही लिया होगा। तो बस डन डड़ा डन डन। अच्छा, आपको मैं स्ट्रेट हेयर में अच्छी लगती हूँ या Curly हेयर में, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। Thank God हो गया। अब चलो थोड़ा सा हम लगा लेते हैं, क्या एक सीरम लगा लेते हैं, जिससे हमारा जो कर्ल है ना वो लॉन्ग टाइम तक ऐसे ही रहे। तो बस, वैसे मुझे ऐसे नहीं रखना है क्योंकि मुझे इतना Curly हेयर नहीं पसंद है, तो मैं अभी एक कर्ल खोल दूंगी एक कॉम्ब की हेल्प से। <laughs> लेकिन एक चीज़ बताऊं, जब आप बालों को कर्ल कर लेते हैं ना तो आपके बाल इतने ज़्यादा थिक लगते हैं कि पूछो मत। तो वैसे मेरे हेयर काफ़ी पतले हैं, आपने देखा ही है, इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा सिल्की है कि बाल मेरा काफ़ी पतला पतला सा दिखता है। सो इसीलिए मैं कर्ल कर लेती हूँ ताकि मेरे जो हेयर हैं वो थोड़ा सा थिक थिक दिखें। बस हो गया, अब चलो बालों को खोल लेते हैं। <laughs> हाय रब्बा, कैसी लग रही हूँ मैं। अब चलो बढ़ते हैं मेकअप की तरफ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर न्यूट्रीडर्म का मॉइस्चराइज़र लोशन यूज़ कर रही हूँ। इतना देर बालों को मैंने कर्ल किया हुआ, इतना पसीना हो रहा था और ऐसा लग रहा था ना फेस मेरा डिहाइड्रेटेड फील हो रहा था, तो मैंने यहाँ पर न्यूट्रीडर्म का मॉइस्चराइज़र लोशन यूज़ किया हुआ है। ऑल स्किन टाइप के लिए बेस्ट है, इसमें विटामिन ई है तो फेस को लंबे टाइम तक मॉइस्चराइज प्लस हाइड्रेट रखेगी। और अभी विंटर सीजन स्टार्ट हो गई तो आपको ऐसे मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत है जो आपके फेस को लंबे टाइम तक मॉइस्चराइज रखे। सो थोड़ा सा मैंने लगाया फेस एंड नेक पे, थोड़ी सी क्वांटिटी लेनी होती है आपको, ज़्यादा नहीं, तो अच्छे से फेस एंड नेक पे लगा लें। अब बढ़ते हैं प्राइमर की तरफ। तो मैं यहाँ पर NY Bae का न्यू लॉन्च प्राइमर यूज कर रही हूँ, इल्यूमिनेटिंग प्राइमर है। इसमें आपको थोड़ा सा ग्लिटर लाइक मिल जाएगा, बट चंकी पार्टिकल्स बिल्कुल भी नहीं है। जब आप इसे ब्लेंड करते हो फेस पे तो आपको एक शाइनी इफेक्ट मिलता है। तो इसको भी मैंने अच्छे से लगा लिया फेस एंड नेक पे। काफ़ी सॉफ्ट सा मेकअप मैं करने वाली हूँ, ज़्यादा नहीं करने वाली हूँ। फेस्टिव सीजन के लिए बेस्ट ऑप्शन है। इस मेकअप को आप क्रिएट कर सकते हो कम टाइम में। अब लिप को मॉइस्चराइज कर ले रहे हैं। लिप को मॉइस्चराइज करने के लिए मैंने यहाँ पर purple childhood bestie lip balm use किया हुआ है, इसको अच्छे से लगा लेना है। ओके, आईब्रो फिल करने के लिए Stay Quirky का आईब्रो पेंसिल यूज कर रही हूँ। इनका रिट्रैक्टेबल आईब्रो पेंसिल है, वही लगा ले रही हूँ मैं।
अभी ये जो न्यू लॉन्च हुई है। तो बस आपको आईब्रो को फील कर लेना है। बाय द वे जितने भी प्रोडक्ट मैंने यूज़ किए हैं उन सब का बाय लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, सो आप लिंक के थ्रू जाइए ले लीजिए। कोई वीडियो रिक्वेस्ट या वो सजेशन तो भी आप कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। फाउंडेशन के लिए मैं यहाँ पर L.A. Girl का फाउंडेशन यूज कर रही हूँ। ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट ऑप्शन है। अगर आप ड्राई स्किन वाले हैं तो आप इस फाउंडेशन को ट्राई कर सकते हैं, आपको इल्यूमिनेटिंग लुक देता है। अब मैंने ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लिया। थोड़ा सा जो मैंने लिप बाम लगाया था उसको कॉटन पैड की हेल्प से साफ़ कर लिया। अब मैंने यहाँ पर NY Bae का लिप बाम लगा लिया, मैक का काजल लगा लिया, ज्वेलरी डाल ली मैंने, बस डन डना डन डन मेरा लुक हो गया तैयार। लुक हो गया तैयार, वाह, लुक हो गया कंप्लीट, तैयार वो एक ही होता है। ब्लश लगा ले रही हूँ। ब्लश के लिए Stay Quirky का ब्लश मैंने इसमें थोड़ा सा एक हैक ट्राई किया हुआ है, उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। वेडिंग हैक्स है, six life saving wedding hacks channel पे ऑलरेडी अपलोड है, देख लीजिएगा। उसमें आपको काफ़ी सारे हैक्स मिल जाएंगे जो आपके लिए एक बेनिफिशियल यूजफुल साबित हो सकते हैं। सो इसको लगाया, ब्लेंड किया, ये देखिए काफ़ी नेचुरल सा लुक प्रोवाइड करता है आपको। थोड़ा सा आपको हाइलाइटर लगा लेना है। हाइलाइटर के लिए मैं यहाँ पर Maybelline master master chrome metallic highlighter use कर रही हूँ। मेरा शेड ज़ीरो फिफ्टी है, रोज़ गोल्ड Molten. बस इसे मैंने लगा लिया। पूरे मेकअप को सेट करने के लिए मैंने यहाँ पर मैक का prep plus prime setting fix spray है, उसे उस, उसे लगा लिया। इसे आप as a makeup fixer, as a primer काफ़ी तरीके से यूज कर सकते हो। सो डन डा, ये रहा मेरा फाइनल लुक। कैसा लगा बताना ज़रूर। कोई वीडियो रिक्वेस्ट या हो सजेशन तो भी कमेंट बॉक्स में बताना। Bye guys, lots of love.